किसी क्रेडिट हिस्ट्री के, बिना सिविल स्कोर के आप सिर्फ और सिर्फ केवाईसी करके घर बैठे फ़ोन से जो है loan ले सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको सिर्फ केवाईसी करना होगा और आप थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का loan बिना किसी गारंटी, बिना किसी फिजिकल वेरिफिकेशन के घर बैठे फ़ोन से जो है ले सकते हैं। बस इसके लिए आपको चाहिए होगा कॉलेज आईडी कार्ड और ये loan कुछ ही सेकंड्स के अंदर अप्रूवल मिलेगा और लगभग 30 मिनट से 24 घंटे के भीतर ये loan आपके अकाउंट में आपको रिसीव हो जाएगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप इस loan application का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपको प्रोवाइड करता है सौ रुपये से लेकर थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का loan, और वो भी बिना किसी गारंटी, बिना किसी सिक्योरिटी के। वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि फ्यूचर में भी आपको इसी तरीके की इंटरेस्टिंग instant loan से रिलेटेड वीडियो हमेशा मिलती रहे। आपको अभी तक loan नहीं मिला कहीं से भी तो आपको बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐप्स गुरुजी, एक साथ लिखिए, एक साथ लिखिए, सर्च करिए। सर्च करने के साथ आपको ये वेबसाइट दिखाई देगा। सिंपली आपको इस पर करना है टैप। टैप करने के बाद आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि ढेरों ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आप loan ले सकते हैं। और मैक्सिमम loan application में सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का इस्तेमाल करना होगा। पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का loan आप घर बैठे अपने फ़ोन की मदद से किसी भी इमरजेंसी में बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको टॉप थ्री ऐसे स्टूडेंट पर्सनल loan एप्लीकेशंस के बारे में बताने वाला हूं जो आपको प्रोवाइड करता है इंस्टेंट एक सौ रुपये से लेकर थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का loan. लेकिन आगे बढ़ने से पहले इंपॉर्टेंट चीज़, loan application का इस्तेमाल करते समय ध्यान ये रखिएगा कि loan का रीपेमेंट समय पे ज़रूर करिएगा, अदरवाइज आपको ढेरों रिकवरी कॉल्स दिन भर में जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको आ सकते हैं, जिससे आपको डिस्टर्बेंस फील होगा। अगर उसके बाद भी loan आपका रीपेमेंट नहीं होता तो आपके फैमिली मेंबर के नंबर पे भी कॉल जा सकता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा। साथ में ब्याज भी आपको 36% तक सालाना देना पड़ सकता है। अब आइए इन एप्लीकेशंस के बारे में समझते हैं। सबसे पहला यहाँ पे loan application है साहूकार instant loan. ये एप्लीकेशन आपको, अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं तो आपको loan प्रोवाइड करता है। इवन अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड हैं फिर भी आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे loan इंस्टेंटली लगभग फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है प्रोवाइड करता है। स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, ये loan 500 से शुरू होगा और फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का loan आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हैं। इसे रीपेमेंट करने के लिए एप्लीकेशन प्रोवाइड करती है 61 डेज मिनिमम और मैक्सिमम 91 डेज का रीपेमेंट टेन्योर, जिसमें आप अपने इस loan को रीपेमेंट कर सकते हैं।
अगर आप इस loan को इस्तेमाल करने वाले हैं तो ये loan 36 परसेंट मंथली जा सकता है, हालांकि ये एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग कम हो सकता है। तो साहूकार एप्लीकेशन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड के साथ आपको चाहिए होगा कॉलेज आईडी कार्ड इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करने के लिए। अब यहाँ पे दूसरा एप्लीकेशन है वो है एम पॉकेट, जो आपको प्रोवाइड करता है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है loan, और ये loan सैलरीड एम्प्लॉयड के साथ स्टूडेंट को भी बहुत आसानी से मिल जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। इंटरेस्ट रेट जो कि दो परसेंट से लेकर छः परसेंट तक जा सकता है मंथली, यहाँ पे तीन परसेंट नहीं छः परसेंट मैक्सिमम जाएगा, और वन ट्वेंटी डेज का मैक्सिमम रीपेमेंट टेन्योर मिलता है। एप्लीकेशन आरबीआई द्वारा रजिस्टर्ड है और आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का loan प्रोवाइड करती है। एप्लीकेशन से loan लेने के लिए आधार कार्ड, पैन कार्ड और कॉलेज आईडी कार्ड चाहिए होगा अगर आप एक स्टूडेंट हैं। इसके साथ ही तीसरा जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन का नाम है पॉकेटली, जो आपको प्रोवाइड करता है लगभग टेन थाउजेंड रुपीज़ का जो है loan, और ये loan सिर्फ और सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट्स के ऊपर आप ले सकते हैं। एप्लीकेशन लगभग इंस्टेंट loan प्रोवाइड करता है। अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़ती है और आप एक स्टूडेंट हैं तो एप्लीकेशन से सिर्फ केवाईसी करके आप loan बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। कॉलेज आईडी कार्ड की रिक्वायरमेंट होगी। ये एप्लीकेशन सैलरीड इंडिविजुअल को भी loan प्रोवाइड करती है। तो ये तीन एप्लीकेशंस जो अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, अचानक से पैसों की ज़रूरत है, आपके पास लगभग सारे डॉक्यूमेंटेशन है, जैसे कि ID card, college ID card, PAN card, Aadhaar card, age 18 plus है आपकी, आपके पास एक सेविंग अकाउंट या पेटीएम अकाउंट है, आप इंडियन सिटीजन हैं, आपके पास अप्लाई करने के लिए एक स्मार्टफोन है, तो आप इन सभी एप्लीकेशंस का इंस्टेंट loan लेने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सो वीडियो कैसी लगी कमेंट के अंदर बताइएगा। वीडियो से जुड़ी कोई भी क्वेरी हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी उन क्वेरीज को जरूर सॉल्व करूंगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।